हेलो एवरीबॉडी, मैं न्यू Chakravyuh Breaker चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज ही अभी एक घंटे पहले C E T B Ed Bihar का एंट्रेंस टेस्ट खत्म हुआ है। उसके लॉजिकल एंड एनालिटिकल reasoning का सवाल हमारे पास है, उसके आंसर मैं अभी बताऊंगा। एक बार आप चेक कर लीजिए कितना आपका करेक्ट हो रहा है। मैं जहां तक हो सक-, हो सकेगा समझाने का भी प्रयास करूंगा कि किसमें किस तरह से, अ, reasoning दिया गया है, क्योंकि reasoning, अ, सारे पोर्शन में से सबसे ज़्यादा टफ इस बार पूछा गया है। पिछले बार बहुत ही आसान था, इस बार बहुत ही टफ reasoning दिया गया है। करीब करीब 25 क्वेश्चन में से 16 क्वेश्चन टफ ही थे, 4-5 क्वेश्चन या 8-9 क्वेश्चन ही आसान थे। चलिए आते हैं, अ, फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है, नीचे दी गई सूचनाओं का सावधानीपूर्वक अध्ययन कीजिए और उनके नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दीजिए। छह व्यक्ति एक खेल खेलते हुए एक वृत्त में केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हुए हैं। विजय सुधीर की बाईं ओर था, मगर अमर, सौरभ और राकेश के मध्य था। नीरज अमर की बाईं ओर दूसरे स्थान पर था। तो देखिए मैंने यहाँ पे सोल्व किया है, एक सर्किल बना हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सर्कल में छह व्यक्ति सेंटर की ओर मुंह करके बैठे हुए हैं। तो पहले दो का जो दिया हुआ है विजय सुधीर की बाईं ओर था, तो विजय यहाँ पे मैंने लिखा है और सुधीर यहाँ पे लिखा है। विजय सुधीर के बाईं ओर अब आप पॉइंट आउट कर दीजिए। उसके बाद जो अगला है अमर जो है सौरभ और आर यानी कि राकेश के मध्य में है, तो यहाँ पे पॉइंट आउट कर दीजिए अमर को और इसके दोनों के बीच में डाल दीजिए। उसके बाद जो लिखा हुआ है कि नीरज अमर के बाईं ओर दूसरे स्थान पर था, तो उसके बाद नीरज यहाँ पे एन मैंने लिखा है, तो बाईं ओर से दूसरे स्थान पर। ये पूरा सर्किल कंप्लीट हो गया, इसी क्रम में वो लोग बैठे हुए हैं। अब क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन देखिए क्या है, अ, विजय के दाहिनी ओर दूसरे स्थान पे कौन था, तो आप देख लीजिए विजय के दाहिने ओर द-, दूसरे स्थान पे कौन है, नीरज, तो ए ऑप्शन करेक्ट होगा। बत्तीस है नीरज और विजय के मध्य कौन था, ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होगा सुधीर। अमर के दाहिनी और दूसरे स्थान पे कौन था, इसका ऑप्शन बी करेक्ट होगा विजय। और चौंतीस नंबर क्वेश्चन है विजय और अमर के मध्य कौन था, विजय और अमर के मध्य देख लीजिए सौरभ है, तो इसका आंसर बी करेक्ट होगा सौरभ। आते हैं इससे संबंधित एक और क्वेश्चन है, नहीं इतना ही क्वेश्चन था, अब है लेटर सीरीज का क्वेश्चन है। तो देखिए कह रहा है थर्टी फाइव से कुछ और क्वेश्चन में कि जो बीच में वाट का साइन लगा हुआ है उसको भरना है, P D J U double E इस तरह से बीच में वाट में कैसे आएगा, इसका करेक्ट आंसर ए होगा। कैसे मैं बता दे रहा हूँ। सबका जो पोजीशन है लेटर का पोजीशन, जैसे पी का सोलह है मैंने लिख रखा है, डी का फोर है और जे का टेन है। पोजीशन लिखने के बाद ऐड कीजिए थर्टी आएगा। उसी प्रकार सेकेंड में पोजीशन लिखने के बाद ऐड कीजिए थर्टी वन आएगा। उसके बाद फिर थर्ड का वाई जी ए का पोजीशन लिख के ऐड कीजिए थर्टी थ्री आएगा, यानी कि वन बढ़ रहा है, फिर टू बढ़ रहा है, यहाँ पे फिर थ्री इंक्रीज होगा और लास्ट में देख लीजिए सबका पोजीशन ऐड करने पे फोर्टी आ रहा है, यानी कि थर्टी सिक्स पे जिसका पोजीशन होगा थर्टी थ्री प्लस थ्री में उसी का वही करेक्ट आंसर होगा। तो ऑप्शन ए का आप ऐड करके देख लीजिए, वो ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, बी जे एक्स, यह आंसर बिल्कुल करेक्ट है। इस पोजीशन ऐड करने के बाद थर्टी सिक्स आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, तो इस क्वेश्चन का आंसर बी नंबर होगा। बी नंबर क्यों होगा आप देख लीजिए, आप लास्ट देखिए अंतिम से अगर हम जाते हैं भी, इसका अंतिम का अंतिम लेटर देखिए बी, फिर यहाँ पे डब्ल्यू, यहाँ पे एक्स, तो यहाँ पे वाई आना चाहिए, यहाँ पे जेड है तो वाई आ गया। उसके बाद फिर देखिए टी, या शुरू से देखिए एल, इसको छोड़ के यहाँ देखिए यहाँ तीन लगातार है, पी क्यू छोड़ के आर लिखा है, आर के बाद एस छोड़ के फिर टी लिखा है, तो इसी क्रम में एन आएगा और शुरू में भी एन होगा, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा अपोजिट वर्ड दिया हुआ है तो इसका एन एम होगा, ये आसानी है, कर लिए होंगे। थर्टी एट का ऑप्शन डी करेक्ट होगा, ऑप्शन डी जो दिया हुआ है वो वो है सी I am T E, ये थर्टी एट का करेक्ट आंसर है। अब थर्टी नाइन देखिए, ग्यारह क्वेश्चन एजम्पशन से और उसके रिजल्ट से संबंधित था, इसको सेलोजिज्म कहते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन बहुत आए, ग्यारह क्वेश्चन थे, तो इसका करेक्ट आंसर मैं हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं बता पाऊँगा, आप लोग एक बार देख लीजिए, लेकिन मुझे जो लग रहा है इसका आंसर थर्टी नाइन का आंसर सी करेक्ट है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है थर्टी नाइन का। एक ही क्वेश्चन है इस पेज में। उसके बाद थर्टी नाइन के बाद भी सेम क्वेश्चन है, कथन दिया हुआ है पाँच या इससे अधिक उम्र के बच्चों को स्कूल में भेजना वांछनीय है, और इसमें दो अनुमान दिए गए हैं, आप पढ़े होंगे, और इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा ए नंबर, यदि केवल वन अनुमान अंतर निहित है। आप सोच के देख लीजिए, यहाँ पे आप ऑप्शन ए करेक्ट होगा। फोर्टी वन, फोर्टी वन का जो आंसर होगा ए और दो दोनों अंतर्निहित है, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है, क्योंकि यहाँ पे दंड देने का के बारे में भी लिखा हुआ है और चेन खींचने के बारे में भी लिखा हुआ है, तो दोनों ये उसी से संबंधित है, तो दोनों अंतर्निहित है, ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं फोर्टी टू, सभी चूहे बिल्ली हैं, सभी बिल्लियाँ कुत्ते हैं। इन सारे क्वेश्चन का आंसर अगर आपको कुछ और लग रहा है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। इसका आंसर डी होगा। उसके बाद फोर्टी थ्री नंबर इसी तरह का क्वेश्चन है, फोर्टी थ्री सभी मुर्गियां चिड़ियां हैं, कुछ बकरियां मुर्गी मुर्गियां हैं, इसका आंसर सी होना चाहिए।
थर्टी नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर। देखिए ये अच्छा सवाल है, इसमें कह रहा है नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से प्रत्येक ढाई घंटे बाद पटना के लिए ट्रेन छूटती है। नई दिल्ली स्टेशन पर एक उद्घोषणा होती है कि पटना के लिए 40 मिनट पूर्व एक ट्रेन छूटी थी और अगली ट्रेन 18 बजे छूटेगी। यह उद्घोषणा कितने बजे हुई थी? यानी कि हर ढाई घंटे बाद एक ट्रेन छूटती है, यानी कि 18 बजे अगली ट्रेन छूटनी है तो साढ़े तीन बजे यानी कि पंद्रह बज के तीस मिनट पे छूटना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे ट्रेन छूटने के 40 मिनट बाद उद्घोषणा हुई है, तो उद्घोषणा का समय यहाँ पे पूछ रहा है, तो साढ़े तीन बजे में यानी कि पंद्रह बज के तीस मिनट में चालीस मिनट का टाइम ऐड कर देंगे, सोलह बज के दस मिनट ये करेक्ट आंसर होगा। देखिए फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फोर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर है, सिक्सटी विद्यार्थियों की एक कक्षा में लड़कों की संख्या लड़कियों से दुगुनी है। रीना का क्रमांक प्रारंभ से सत्रहवां है, यदि उसके आगे नौ लड़के हों तो उसके बाद कितनी लड़कियां हैं। सबसे पहले टू एक्स मान लीजिए बॉयज़ का और एक्स मान लीजिए गर्ल्स का is equal to sixty कीजिए और एक्स का वैल्यू ट्वेंटी निकल गया, यानी कि टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स जो निकला हमारे पास वो ट्वेंटी निकला। और क्वेश्चन में इंग्लिश में देखिए करा है कि रीना का सेवनटीन्थ रैंक है और उससे पहले नौ लड़के हैं, सेवनटीन्थ से पहले नौ लड़के हैं, तो सत्रह में नौ घटा दीजिए, सत्रह में नौ अगर हम घटा देते हैं तो कितना आ जाएगा, आठ आएगा, यानी कि नौ लड़के हैं तो आठ लड़कियां एक से लेके सत्रह रैंक तक में हैं, तो और आठ लड़कियां हैं तो लड़की की संख्या, तो उसके बाद कितनी लड़कियां हैं, तो उसके बाद जो लड़कियां होंगी ट्वेंटी में घटा दीजिए एट, तो आंसर ट्वेल्व होगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है वही एजम्पशन से संबंधित है, देख लीजिए। नहीं, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, निम्नलिखित सूचनाओं का अध्ययन कर दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ये सोल्व करने वाला क्वेश्चन है, बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही मज़ेदार है। आप देखिए मैंने सोल्व किया है, पहले क्वेश्चन पढ़ लीजिए, इंग्लिश में पढ़ना ज़्यादा सही होगा। Five person A B C D and E participated in a quiz. A B C D और ई किसी क्विज में पार्टिसिपेट करते हैं, जिसमें से one is master of sports, मैंने यहाँ पे अंडरलाइन करके रखा है, स्पोर्ट्स का मास्टर है, दूसरा करंट इवेंट्स का और तीसरा आर्ट एंड कल्चर का। और उसके बाद फिर क्या रहा है कि A and D are unmarried, A और डी अनमैरिड है और किसी भी विषय में दक्षता नहीं रखते हैं। Is the husband, is the husband in a married couple, married couple में जो है उसका एक हस्बैंड ई है और बी सी का, B is the brother of C, B C का ब्रदर है और neither master of current events nor art and culture. इस तरह से क्वेश्चन दिया। एक लाइन और है, none of the ladies has command over current events and sports. मैंने बनाया, देखिए मैं आपको समझाता हूँ। ए और डी अनमैरिड लेडी हैं और किसी भी सब्जेक्ट में दक्षता नहीं है, तो ए डी लेडी यहाँ उसके बाद मैंने लिख दिया। ई किसी का हस्बैंड है तो ई के नीचे में एरो से हस्बैंड लिख दिया। बी जो है सी का भाई है, सही है, बी के ऊपर मैंने ब्रो लिख दिया है, ब्रदर, और उसके बाद ये स्पोर्ट्स का मास्टर दिया हुआ है तो स्पोर्ट्स मैंने लिख दिया है, ठीक है। उसके बाद ए डी किसी विषय में दक्षता नहीं रखते हैं और ई किसी का हस्बैंड है तो इसमें जो कपल हो जाएगा, क्योंकि बी तो लड़का है, ई हस्बैंड है, ये भी लड़का है, तो सी लड़की है यानी कि वो मैरिड होगी, तो ई जो है वो सी का, ई हस्बैंड है और सी इसकी वाइफ है, ठीक है। और आर्ट एंड कल्चर और करंट इवेंट्स में जो मास्टरी किए हुए हैं, ई करंट इवेंट्स में हो जाएगा और आर्ट एंड कल्चर में सी हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन में, देख लीजिए अद्यतन घट घटनाओं का मास्टर कौन है, इसका आंसर हो जाएगा option A is the correct option. खेल का मास्टर कौन है, ऑप्शन बी। कला और संस्कृति का मास्टर कौन है, ऑप्शन सी करेक्ट है। उनचास पे आते हैं, ई की पत्नी कौन है, ई की पत्नी सी है, तो ऑप्शन सी करेक्ट है। उसके बाद पचास नंबर क्वेश्चन मैं नहीं पढ़ूंगा, बस डायरेक्ट आंसर पे आता हूँ, जो जो आंसर सही है उसको मैं बता दे रहा हूँ, क्वेश्चन आप लोग खुद से कर लीजिएगा। पचास नंबर क्वेश्चन का आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी वन नंबर, इसका आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। हालांकि इसमें एक दो क्वेश्चन रॉन्ग भी हो सकते हैं, ठीक है, तो आप लोग एक बार आंसर की का वेट करना सही होगा। ग्यारह क्वेश्चन के लिए जम्पशंस और रिजल्ट्स के लिए। फिफ्टी टू क्वेश्चन नंबर का आंसर ऑप्शन सी है। फिफ्टी थ्री का आंसर डी करेक्ट है। इसका ऑप्शन आंसर सी हो जाएगा यदि ना तो निष्कर्ष वन और ना तो निष्कर्ष दो निकलता है। फिफ्टी फोर का। फिफ्टी फाइव का आंसर बी है। और इतने ही क्वेश्चन थे reasoning के। Thank you.